लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। कोहरे के कारण सड़कों पर विजिबिलिटी कम हुई है। कोहरे का असर विमान और ट्रेनों पर भी पड़ा है। भीषण कोहरा और शीतलहर लगातार ठंड बढ़ा रहा है। भीषण गलन से, कोहरे से लोग परेशान हैं। मौसम विभाग ने अनुमान जारी किया है। आपको बता दें कि दस फरवरी के बाद से मौसम साफ होने की उम्मीद जताई जा रही है। दस फरवरी यानी कि आज से मौसम के साफ होने की उम्मीद जताई जा रही है। भीषण गलन से लोग परेशान हैं। कोहरे का कहर देखने को मिल रहा है और यहां पर आपको बता दें कि ठंड का भी कहर लगातार जारी है। उत्तर भारत समेत दिल्ली एन सी आर में यहां पर कहर देखने को मिल रहा है। कोहरे का बात करें तो विजिबिलिटी काफ़ी कम है और विजिबिलिटी कम होने के चलते यहां पर हादसों का अंदेशा भी बढ़ जाता है। तो आपको बता दें कि कोहरे का असर यहां पर साफ तौर पर देखा देखा जा रहा है। चाहे हम सड़क यात्रा की बात करें, विमान यात्रा की बात करें और साथ ही अगर हम ट्रेनों की बात करें तो ट्रेनों पर भी इसका असर पड़ता हुआ साफ तौर पर दिख रहा है। कई फ्लाइटें देरी से उड़ान भर रही हैं और साथ ही ट्रेनों की रफ्तार भी धीमी पड़ती हुई नजर आ रही है। और अगर हम सड़कों पर बात करें तो यहाँ पर घने कोहरे के चलते हादसों की अंदेशा बढ़ जा रही है। लगातार हादसों की खबरें सामने आ रही हैं और दिल्ली एन सी आर समेत यूपी में सर्दी का सितम लगातार जारी है। मौसम विभाग ने पूर्व अनुमान जारी कर दिया था और साथ ही कहा गया था कि यहाँ पर दस जनवरी के बाद से मौसम साफ हो सकता है। साथ ही अगर बात की जाए तो यूपी के कई जिलों में कल हल्की हल्की बारिश की बौछारें भी देखने को मिली हैं। दस फरवरी के बाद से मौसम के साफ होने की उम्मीद है। भारत की बात करें तो उत्तर भारत में कोहरे का कहर लगातार जारी है। कोहरे के चलते सड़कों पर विजिबिलिटी काफी कम हुई है। तो यहाँ पर आपको बता दें कि भीषण गलन और कोहरे से लोग परेशान नजर आ रहे हैं, जिसके चलते यहाँ पर प्रशासन ने भी पूरी तरीके से यहाँ पर व्यवस्थाएं कर रखी हैं। रैन बसेरों की व्यवस्थाएं कर रखी हैं, अलाव की व्यवस्थाएं कर रखी हैं और साफ तौर पर मुख्यमंत्री yogi adityanath ने जिस तरीके से आदेश दिए थे उनका पालन जिला प्रशासन लगातार करता हुआ नजर आ रहा है। और जहां पर इन आदेशों का पालन नहीं हो रहा है उसको लेकर यहां पर सी एम yogi adityanath की सरकार लगातार सख्त है और रैन बसेरों की व्यवस्था की गई है।
और ग्राउंड जीरो से हमारा संवाददाता तमाम अपडेट्स और जानकारी के साथ मौजूद हैं। किस तरीके से यूपी के कितने जिलों में कहां पर ठंड का कहर लगातार जारी है। हमारे साथ संजय अयोध्या से हमारे साथ हमारे संवाददाता बने हुए हैं, दीपक हमारे साथ दिल्ली से बने हुए हैं और अहमद रिजवी हमारे साथ लखनऊ से बने हुए हैं। दिल्ली का रुख करूंगा, दीपक आपके पास आना चाहूंगा और समझना चाहूंगा कि दिल्ली का मौसम का मिजाज क्या कुछ कह रहा है, किस तरीके से यहाँ पर इस वक्त जो सुबह ऑफिस जाने वाले लोग हैं उनको किस तरीके से जो लो विजिबिलिटी है उसका सामना करना पड़ रहा है, भीषण ठंड है, किस तरीके से यहाँ पर रैन बसेरों में व्यवस्था की गई है, क्या कुछ अपडेट और जानकारी दीपक?
जी बिल्कुल, बता दें आपको कि जाहिर सी बात है जनवरी का महीना है तो शीतलहर का कहर जारी रहेगा, लेकिन जिस तरह से मौसम का मिजाज है जो लगातार पिछले कई दिनों से बरकरार है, क्योंकि तापमान में भारी गिरावट देखने को मिल रहा है।
हाँ। हम्म
आज सुबह का तापमान बता दें तो चार डिग्री से पाँच डिग्री सेल्सियस तक तापमान जा पहुंचा है।
हम्म
वहीं अभी की बात करें तो अभी नौ डिग्री सेल्सियस जो तापमान है वो बरकरार है। वहीं जो विजिबिलिटी रेट होती है वो सुबह की वो तकरीबन पचास से सौ मीटर महज रह जाता है, जिससे लोगों को कहीं ना कहीं सड़क पे चलने में काफ़ी दिक्कतें झेलनी पड़ती है, क्योंकि सुबह का समय ऑफिस का समय होता है और लोग अपने घर से ऑफिस के लिए निकलते हैं, लेकिन विजिबिलिटी रेट कम होने की वजह से सड़कों पे भारी जाम देखने को मिलता है।
हाँ। हम्म
वहीं हम ट्रेन यात्रा की बात करें तो आज जो दिल्ली पहुंचने वाली ट्रेन है तकरीबन अट्ठाईस जो ट्रेनें हैं वो देरी से दिल्ली पहुंचेंगी।
हम्म
निर्धारित समय से छह से आठ घंटे की देरी से लगातार ट्रेनें चल रही है। वहीं हवाई यात्रा की बात करें तो पिचासी जो हवाई यात्रा है जो अभी अपने समय से देरी से उड़ान भरेगी। वहीं जो स्कूली बच्चों की बात करें तो स्कूली बच्चों को दिल्ली सरकार की तरफ से थोड़ा राहत मिला है। बारह जनवरी तक स्कूली जो प्राइमरी स्कूल के बच्चे हैं उनको राहत दी गई है, और जो सेकेंडरी स्कूल के बच्चे हैं उनको भी ऑनलाइन क्लास के जरिए पढ़ाया जा रहा है। लेकिन जिस तरह से मौसम का मिजाज है, लगातार पिछले कई दिनों से शीतलहर का कहर देखने को मिल रहा है। वहीं अब जो हवाएं हैं वो बेहद ठंडी ठंडी हवाएं भी चल रही है, क्योंकि लगातार देखा जा रहा है कि पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी भी हुई है और उत्तरी भारत में कई इलाकों में हल्का बूंदाबांदी बारिश भी देखने को मिला है, जिसके वजह से जो दिल्ली एन सी आर में है काफी ठंड जो है वो लगातार बढ़ते ही जा रहा है, क्योंकि और जो हवा की जो गति है वो दस से बारह किलोमीटर की गति से हवा भी बह रही है, जिससे लोगों को कहीं ना कहीं और भी दिक्कतें झेलने को मिल, झेलनी पड़ रही है। और वहीं हम रैन बसेरे की बात करें तो दिल्ली सरकार दिल्ली के कई इलाकों में रैन बसेरा बनाई हुई है, लेकिन हम हर मतलब ऐसे बहुत सारे इलाके हैं जहां पे रैन बसेरे नहीं भी बने, क्योंकि कुछ ऐसे भी मजदूर हैं जो पंद्रह से बीस किलोमीटर ट्रैवल करके रैन बसेरे में नहीं जा सकते, तो उनको कहीं ना कहीं दिक्कतें झेलनी पड़ी है।
हम्म
इस शीतलहर में, इस कड़ाके की ठंड में वो आज भी सड़कों पर रात बिताने के लिए मजबूर है। लेकिन जिस तरह से देखा जा रहा है कि शीतलहर बरकरार है, वही मौसम वैज्ञानिक का जो अपडेट सामने आता है, मौसम वैज्ञानिक का साफ तौर पे यही कहना है कि आने वाले कुछ आ, कुछ दिनों तक जो दिल्ली का मिजाज है ये ऐसे ही बरकरार रहेगा।
हम्म
जो शीतलहर का कहर है, जो विजिबिलिटी रेट कम है, वो लगातार बरकरार।
हाँ।
हाँ, ये और आसार ये भी जताया जा रहा है कि आने वाले समय में कुछ दिनों के बाद हल्का हल्का बूंदाबांदी बारिश भी देखने को मिल सकती है। तो और भी उम्मीद है कि यदि बूंदाबांदी बारिश होती है तो कहीं ना कहीं ठंड जो है वो और भी बढ़ जाएगा और लोगों को और भी दिक्कतें झेलनी पड़ सकती है, क्योंकि लगातार जो दिसंबर का लास्ट सप्ताह था, तकरीबन सत्ताईस से अट्ठाईस दिसंबर से लगातार ठंड जो है और शीतलहर का जो कहर है वो बरकरार है और जिसकी वजह से लोगों को काफी दिक्कतें भी झेलनी पड़ रही है।
चलिए जी, बिल्कुल बिल्कुल दीपक, और Bharat Samachar भी अपने दर्शकों से यही कहता है कि जब तक कोई जरूरी काम ना हो तब तक आप घरों में रहें और सुरक्षित रहें, और अगर सड़कों पर आप निकले तो वाहन को सुरक्षित तरीके से चलाएं और स्पीड को नियंत्रित रखें। सीधे लखनऊ चलते हैं, हमारे संवाददाता अहमद हमारे साथ बने हुए हैं तमाम अपडेट्स और जानकारी के साथ। अहमद, आप लखनऊ में मौजूद हैं, लखनऊ का मिजाज क्या कुछ कह रहा है, किस तरीके से यहाँ पर लोगों को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है?
आ, बिल्कुल देखिए, लखनऊ का भी जो मौसम है वो सर्द हवाओं से कहीं ना कहीं चारों तरफ से घिरा हुआ है।
हम्म
आ, पहले भी लखनऊ में तमाम जो कोहरे की वजह से विजिबिलिटी कम थी, ट्रेनें बराबर लेट हो रही थी, विमानों की जो सेवाएं थी वो भी प्रभावित हो रही थी और अब कहीं ना कहीं सर्द हवाओं ने भी लोगों की जो मुसीबत है उसमें ज़रूर एक इजाफा किया है। लगातार दो दिनों से जो शीतलहर का कहर है वो लखनऊ में भी देखने को मिल रहा है और सड़कों पर बहुत ज़रूरी काम से जो लोग हैं वही निकल रहे हैं। हालांकि जो सरकार की तरफ से जो तमाम बंदोबस्त किए गए हैं लोगों को सर्दी से बचाने के लिए, खुद मुख्यमंत्री yogi adityanath ने तमाम अधिकारियों को निर्देशित किया था कि किसी भी तरीके की कोई लापरवाही ना बरती जाए और सर्दी से किसी को भी किसी तरीके का नुकसान ना होने पाए। तो उसका असर ये देखने को मिला कि रात में जो ऑफिसर हैं, जो अफसर हैं, जो संबंधित अधिकारी हैं वो निकल रहे हैं, रैन बसेरे स्थापित किए जा रहे हैं और लोगों को कोशिश की जा रही है कि किसी भी तरीके की ठंड से फिलहाल अभी मुश्किल ना होने पाए।
हम्म
लेकिन जो मौसम का जो खैर है वो लगातार जारी है और जो ठंड में बराबर जो इजाफा है वो देखने को मिल रहा है। कल से कहीं ना कहीं छुटपुट बूंदाबांदी की भी हुई है शहर में, उसकी वजह से भी मौसम जो है काफ़ी ठंडा है और लगातार जो बर्फीली हवाएं चल रही हैं तो उससे भी लोगों को कहीं ना कहीं मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। हालांकि अभी जो स्कूल की जो आ, आ, हम आपको दिखाने की कोशिश करते हैं कि लखनऊ का ये दस नब्बे चौराहा है जहां पर हम लोग खड़े हुए हैं और ये जो वक्त है आम दिनों में इस तरीके में जहां पर काफ़ी भीड़ भाड़ होती है, लेकिन आपको तस्वीरों में साफ दिख पा रहा होगा कि सड़कों पर इस वक्त भी काफ़ी सन्नाटा है। जो बहुत ज़रूरी काम से जो लोग हैं वो निकल रहे हैं और अभी कोहरे की जो एक चादर है, जो छटा है, वो अभी सड़कों पर पूरे तरीके से छाई हुई है। फिलहाल जो अभी बताया जा रहा है मौसम विभाग के मुताबिक कि अभी जो जाड़े से जो जिस तरीके का जो कहर है वो अभी लगातार जारी रहेगा और अभी दो से तीन दिन तक फिलहाल अभी मौसम से राहत मिलने वाली नहीं है।
हाँ
हालांकि इसको लेकर तमाम जो बंदोबस्त किए गए हैं कि किसी भी तरीके की लोगों को दिक्कत ना होए, लोग भी कहीं ना कहीं सावधानी बरत रहे हैं कि जो हाईवे पर जिस तरीके की गाड़ियां चल रही हैं और कोहरे का कहर है, जो एक्सीडेंट हो रहे हैं।
जी बिल्कुल। और सीधे चलते हैं सहारनपुर, हमारे संवाददाता लियाकत हमारे साथ बने हुए हैं। सहारनपुर का क्या कुछ मिजाज कहता है, क्योंकि देखा जाए तो सहारनपुर पहाड़ी इलाके से लगा हुआ क्षेत्र है, किस तरीके से यहाँ पर मौसम का मिजाज किस तरीके से किसानों को परेशानियों में डाल रहा है, अगर बात की जाए तो किस तरीके से लोगों को भारी परेशानियां।
आपको बताऊं, शिवालिक पहाड़ियां नजदीक होने के चलते सहारनपुर का जो मौसम है लगातार ठिठुरता जा रहा है। यहाँ के जो लोग हैं लगातार अपने आप को ठंड से बचाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी वो अपने आप को नहीं बचा पा रहे हैं।
हम्म
लगातार गर्म कपड़े पहनते हैं, उसके बावजूद भी जैसे सफर करने की कोशिश करते हैं तो कहीं ना कहीं अलाव का सहारा लेना उनको पड़ता है। पहाड़ियां नजदीक होने के चलते सहारनपुर में लगातार ठंड बढ़ती चली जा रही है और यहाँ पर पिछले चौबीस घंटे से शीतलहर चल रही है, यानी ठंडी बर्फीली जो हवाएं है वो चल रही हैं।
हम्म
मसूरी और शिमला जैसा जो मौसम का मिजाज है वो सहारनपुर में देखने को मिल रहा है। उसकी ठंड का एहसास यहाँ सहारनपुर के लोग कर रहे हैं। जिस तरीके से शिमला और मसूरी में ठंड होती है उसी की तरह सहारनपुर में भी ठंड देखने को मिल रही है। जो लोग हैं लगातार घरों से मजबूरी में काम के लिए बाहर निकलते हैं और उसी के चलते उन लोगों को कहीं ना कहीं अलाव का सहारा लेकर सफर करना पड़ता है। जो हाईवे है, कोई भी हाईवे हो सहारनपुर का, उस पर जो वाहन चल रहे हैं उनकी लाइटें लगातार जली हुई हैं, फॉग लाइटों का इस्तेमाल लोग कर रहे हैं।
हम्म
दिन की पोजीशन भी यही है, जिस तरीके से रात में सफर करते हैं उसी तरीके से दिन में भी लोग सफर कर रहे हैं।
हाँ
हाईवे किनारे कहीं ना कहीं लोग सफर के साथ ये देखते हैं कि कहीं आग जलती हुई हो, अलाव का सहारा उनको मिल जाए तब वो अपना सफर पूरा कर।
बिल्कुल बिल्कुल, यहाँ पर मौसम विभाग को भी यहाँ पर अलर्ट रहने के साथ साथ यहाँ पर आप बात की जाए तो जिला प्रशासन को भी यहाँ पर अलर्ट रहना चाहिए। और संजय हमारे साथ अयोध्या से बने हुए हैं हमारे संवाददाता। संजय, आप अयोध्या में मौजूद हैं, किस तरीके से यहाँ पर लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है? लेकिन एक चीज संजय वहां पर साफ तौर पर देखी जा सकती है, ठंड पर आस्था जो है वो कहीं ना कहीं भारी पड़ती हुई नजर आ रही है।
आ, बिल्कुल मैं बताऊं आपको कि ठंड का असर लगातार जारी है और आ, पिछले कई दिनों से जो कोहरे का कहर था वो लगातार है, लेकिन आज कोहरा कम, बदली ज़्यादा और शीतलहर की जो प्रकोप है वो बढ़ा हुआ है। मैं तस्वीरों के माध्यम से सबसे पहले दिखाने का प्रयास कर रहा हूं कि लगातार ये लता चौक है, लोगों को आने जाने का सिलसिला वैसे ही बादस्तूर जारी है जैसे कि रोजाना होता है, लेकिन संख्या बल दिन पर दिन अपना ही रिकॉर्ड तोड़ता हुआ नजर आ रहा है।
हम्म
कुछ ही पल पहले एक बड़ा जत्था गांव देहात से आया है और तो ये कहा जा सकता है कि तकरीबन ढाई सौ से ज़्यादा की संख्या में लोग पहुंचे हैं, लेकिन फिलहाल भी लगातार लोग आ रहे हैं और दर्शन के लिए पहुंच रहे हैं। क्योंकि बाईस तारीख को आम लोगों के लिए दर्शन नहीं हो पाएंगे, तो ऐसे में वो चाहते हैं कि बाईस के पहले दर्शन हो जाएं और रामलला को देख लिया जाए। लेकिन ये कहा जा सकता है कि जिस तरीके की सरयू तट का ये किनारा है अयोध्या का, सुबह से ही ठंड, मतलब ये कहा जा सकता है कि बड़ी तेज होती है और जो हवा चल रही है इस समय वो बर्फीली है और कान में एकदम कहीं ना कहीं रांगे की तरीके असर करती है, लेकिन उसका असर भक्तों पर देखने को नहीं मिल रहा है। मैं चाहूंगा कैमरा पर्सन से कि बाएं हाथ पे जो लता चौक बना हुआ है वहां पे ऐसी ठंड में भी लोग सेल्फी लेते हुए नजर आ रहे हैं, अपने परिवार के साथ नजर आ रहे हैं। तो ठंड पर आस्था, जैसा आपने कहा प्रियव्रत की ठंड पर आस्था एकदम ये कह सकते हैं कि सर चढ़ के बोल रही है। कहीं पर भी ठंड किसी भी, भी भक्त के हौसले को तोड़ नहीं पा रही है और ठंड भी लगातार बदस्तूर जारी है और रोजाना का रोजाना जो पारा है वो नीचे गिरता हुआ जा रहा है। आज भले ही कोहरा कम हो, बदली ज्यादा हो, लेकिन जिस तरीके की बर्फीली हवाएं चल रही हैं उसमें कहा जा सकता है कि ये बर्फीली हवाएं लोगों को परेशान जरूर कर रही हैं, पर आस्था हावी हो रही है।
बिल्कुल संजय, बिल्कुल बिल्कुल संजय, आप बने रहिएगा, आपसे तमाम अपडेट्स और जानकारी आपसे हम आगे भी लेते रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए और तमाम अपडेट्स और जानकारी ग्राउंड रिपोर्ट से हमको पहुंचाने के लिए।